नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सरकारी और प्राइवेट स्कूल सोमवार को बंद, परीक्षा स्थगित। केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना का देशव्यापी विरोध प्रदर्शन और विभिन्न संगठनों द्वारा सोमवार को भारत बंद की घोषणा को देखते हुए सुरक्षा की दृष्टि से Jharkhand के सरकारी और निजी स्कूल बंद रहेंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में सभी जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश जारी किया है। वहीं बंद को देखते हुए नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता सचिव राजेश शर्मा ने बताया कि बच्चों की सुरक्षा को देखते हुए एहतियातन स्कूल को बंद किया गया है। रविवार होने की वजह से नोटिफिकेशन नहीं निकाला गया। वहीं राज्य के सभी जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश दिया गया है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 20 जून को संथाल परगना में भारी बारिश हो सकती है। वहीं 20 जून को राज्य के मध्य हिस्से के साथ साथ उत्तरी हिस्से में भी भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के केंद्र प्रभारी अभिषेक आनंद के अनुसार Jharkhand में मानसून का आगमन हो गया है, स्थिति अनुकूल है। आने वाले दो से तीन दिनों में पूरे राज्य में मानसून की बारिश होने लगेगी। भारत बंद आज सोमवार को प्रस्तावित भारत बंद को देखते हुए Jharkhand सरकार ने सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल को बंद रखने का निर्देश दिया है। हेमंत सोरेन सरकार की ओर से जारी एक बयान में कहा गया है कि सोमवार को कुछ संगठनों की ओर से भारत बंद की अपील की गई है। इस बंद को ध्यान में रखते हुए सोमवार को सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूल को बंद रखें। Jharkhand के शिक्षा सचिव राजेश शर्मा ने यह आदेश जारी किया है। इस आदेश को सभी जिलों के शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों को मैसेज के जरिए भेजकर आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। ओवैसी के स्वागत में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे। Jharkhand पहुंचकर हेमंत सोरेन को लालची मुख्यमंत्री कहकर चुनौती देने वाले ओवैसी को घेरने की तैयारी है। उनके रांची आगमन के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने के मामले की जांच होगी। मीडिया में खबरें चलने के बाद Jharkhand सरकार ने रविवार रात को ये अहम आदेश दिए हैं। बता दें, रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने पूरे मामले की 24 घंटे में जांच कर रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया है। बता दें कि ओवैसी रविवार को एक दिन के दौरे पर Jharkhand पहुंचे। इस क्रम में उन्होंने मांडर उपचुनाव 2022 के निर्दलीय प्रत्याशी देव कुमार धान के समर्थन में चान्हो में चुनावी सभा को संबोधित किया। पुलिस को मिला ए के सैंतालीस राइफल। लातेहार पुलिस को रविवार को प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी के विरुद्ध कड़ी सफलता मिली है। एसपी को मिली गुप्त सूचना पर कार्रवाई करते हुए लातेहार थाना पुलिस ने संगठन के ए के सैंतालीस इंसास समेत अन्य हथियार और गोली बरामद किया है। बता दें, पलामू रेंज के डीआईजी राजकुमार लाकड़ा ने रविवार को लातेहार पुलिस मुख्यालय के सभागार में प्रेस वार्ता कर बताया कि लातेहार जिले में टीएसपीसी के विरुद्ध लगातार अभियान चलाया जा रहा है।
Jharkhand में बढ़ रहे कोरोना के एक्टिव मरीज। Jharkhand में धीमी गति से ही सही कोरोना के मामले एक बार फिर बढ़ने लगे हैं। यहाँ एक्टिव केस की संख्या हाल के दिनों में लगातार बढ़ रही है। एक दिन पूर्व शनिवार को भी राज्य में कोरोना के 24 नए मामले मिले। इससे एक्टिव केस की संख्या बढ़कर चौरानवे हो गई है। बता दें, शनिवार को मिले नए मामलों में रांची के पंद्रह, देवघर तथा पूर्वी सिंहभूम के तीन तीन तथा बोकारो, गढ़वा और लातेहार के एक एक मामले शामिल हैं। भारत बंद को लेकर बढ़ाई गई सुरक्षा। केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना के विरोध में रविवार को Jharkhand बंद की अपील की गई। चूँकि इस आंदोलन का असर सबसे ज़्यादा रेलवे पर पड़ रहा है, इसलिए रांची रेल मंडल में तमाम रेलवे स्टेशनों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। प्रदर्शनकारियों से निपटने के लिए सुरक्षा बलों ने पुख्ता तैयारी की है। आंध्र प्रदेश वाले नरसन्ना पर 25 लाख का इनाम। Jharkhand में नक्सलियों के सफाये को लेकर राज्य में तरह तरह की योजनाएँ प्रभावी है। नक्सलियों पर इनाम की राशि के अलावा आत्मसमर्पण के लिए बनी ऑपरेशन नई दिशा तक चल रहा है। इन्हीं योजनाओं के तहत राज्य में इक्कीस नए नक्सली भी चिन्हित किए गए हैं, जिन पर राज्य सरकार ने इनाम की घोषणा कर दी है। बता दें, इन इक्कीस नक्सलियों में आंध्र प्रदेश का नक्सली सैक सदस्य नरसन्ना पर 25 लाख रुपए, उनकी पत्नी रीजनल कमांडर पूनम पर 15 लाख रुपए की घोषणा की गई है। बिहार के 20 जिलों में सोमवार तक इंटरनेट पर रोक। बिहार में अग्निपथ योजना पर जारी बवाल को देखते हुए 20 जिलों में इंटरनेट सेवा पर रोक लगाई गई है। रविवार को पाँच अन्य जिलों में भी इंटरनेट सेवा को सस्पेंड कर दिया गया। इसके साथ अब कैमूर, भोजपुर, औरंगाबाद, रोहतास, बक्सर, नवादा, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, समस्तीपुर, लखीसराय, बेगूसराय, वैशाली, सारण, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, गया, मधुबनी, जहानाबाद, खगड़िया और शेखपुर में इंटरनेट सेवा बंद है। गिरिडीह में बस पलटी, बारह से ज़्यादा घायल। Jharkhand के गिरिडीह जिले के पचम्बा थाना क्षेत्र के राजपुरा के पास सवारी से खचाखच भरी बस अनियंत्रित होकर पलट गई। इस घटना में लगभग एक दर्जन से अधिक पैसेंजर घायल हो गए। तीन पैसेंजर की स्थिति नाजुक बनी हुई है। आपको बता दें कि विजय रथ बस हर रोज की तरह सवारी लेकर गांवा प्रखंड से गिरिडीह आ रही थी। इसी दौरान यह घटना घटी है। रांची रेल मंडल में 11 ट्रेनें रद्द। अग्निपथ योजना के खिलाफ छात्रों के प्रदर्शन में ट्रेनों को लगातार निशाना बनाया जा रहा है। ट्रेनों और मुसाफिरों की सुरक्षा को लेकर रांची रेल मंडल की ओर से लगातार रद्द की गई ट्रेनों की सूची जारी कर दी गई है। बता दें, छात्र आंदोलन के कारण फंसे यात्रियों की सुविधा के लिए स्पेशल ट्रेनों का भी परिचालन किया जा रहा है। रांची रेल मंडल से खुलने वाले गुजरने वाली 25 से ज़्यादा ट्रेनें अब तक रद्द की जा चुकी है।
सीएम सोरेन आज तीन जनसभाओं को संबोधित करेंगे। मांडर विधानसभा उपचुनाव अब अपने पूरे रंग में आता जा रहा है। बीजेपी ने भी वहां कमर कस ली है और कांग्रेस ने भी अब एड़ी चोटी का जोर लगा दिया है। दोनों पार्टियों के तमाम बड़े नेताओं का दौरा मांडर में लगातार हो रहा है। सोमवार को Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कांग्रेस कैंडिडेट शिल्पी नेहा तिर्की में समर्थन जुटाने के लिए तीन चुनावी सभाओं को संबोधित करेंगे। नेशनल कराटे चैंपियनशिप में खूंटी की महिला ने रजत जीता। पुणे में 17 से 19 जून तक कराटे इंडिया ऑर्गेनाइजेशन द्वारा आयोजित नेशनल कराटे चैंपियनशिप में Jharkhand की ओर से प्रतिनिधित्व कर रही खूंटी की महिला खिलाड़ियों ने सीनियर वर्ग में टीम काता में शानदार प्रदर्शन करते हुए रजत पदक जीतने में सफल हुई। टीम काता में पदक दिलाने वाली अंजलि कुमारी, स्मिता जोजो एवं एलिसा केरकेट्टा शामिल हैं।